उत्राखन में कोरोना वाइरस के मामले कम होने के बाद अब कोरोना वाइरस के नए वेरियंट डेल्टा प्लस को लेकर सरकार चिंता में हैं ऐसे में राजे का स्वास्तेवे भाग भी अलट मोड में नजर आ रहा है और सरकार भी जल्द बाजी में पूर्ण अनलोक पर फैसला लेने के मूड में नजर नहीं आ रही है हलांकि नए नियमों में लोगों को कुछ छूट मिलने की बाद कही जा रही है लेकिन कर्फ्यू को बढ़ाये जाने के भी हल्चल तेज हो गई है और कर्फ्यू को लेकर कई कयास भी लगाय जा रही है तो क्या है सरकार की मनशा, कैसी रियायते मिल सकती हैं लोगों को इस नए नियम में देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट में उत्राखंड में 29 जून तक कोरोना कर्फ्यू लाबू है और सरकार अब इसी फॉर्मूले के साथ आगे बढ़ने का प्लैन बना रही है हलांकि जारी होने वाले फैसलों में छूट को बढ़ाया जा सकता है फिल्हाल दुकाने सुभा 8 बजे से शाम 5 बजे तब खुल रही है और नए नियम में इसे 7 बजे किया जा सकता है इसके अलावा वीकेंड पर राज्य के परेटक स्थलों को खोलने का भी फैसला हो सकता है इस तोरान परेटन कारोबार को राहत देने के लिए राज्य सरकार प्रमुक परेटक स्थलों को शनिवार और रविवार के लिए खोलने पर विचार तो कर रही है लेकिन वीकेंड में कर्फ्यू और छूट एक साथ कैसे मिल पाएगी ये बड़ा सवाल है दूसरी ओर कोरोना के नए डेल्टा के खत्रे को देखते हुए सरकार बाहरी राज्यों के लोगों के राज्यों में प्रवेश को लेकर पहले जैसी सकती जारी रखेगी इसके लिए कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट जरूरी है वहीं शाम साथ बजे से सुभा छे बजे तक कोरोना कर्फ्यूर रह सकता है वे अफसाय के अलावा सरकार स्कूलों को खोलने पर भी विचार कर रही है जिस पर पूरे उत्राखंड की नजरे बनी हुई है वहीं आज सरकार की ओर से चारधाम यात्रा को लेकर एसोपी भी जारी होने वाली है